आज के इस वीडियो में आपको रेडि मेड नैक बनाने का तरीका बता रही हूं और ये कड़ाई वाला एक सूट है जिसकी मैंने कटिंग पहले से की हुई है तो इसका गला बनाने का तरीका आप हम सीखेंगे ये सूट लाइनिंग वाला है अगर आप lining वाला suit नहीं बिना रहे हैं तो कोई normal कपड़ा आप cutting करके रख लीजे गले के उपर जिस तरीके से मैं lining रख रही हूँ तो यह lining जो मैंने cut करके रखी है इसे इस तरीके से मैं spread कर दूँगी सबसे पहले यह देखी मैंने center crease बना के रखी है और इसके उपर हम यह जो suit है हमारा इसको रखेंगे यह देखी हमने इस तरीके से उल्टा करके रखना है इसको अब इस गले का center point हम mark कर लेते हैं इस तरीके से cut लगा के और इसी तरीके से हम lining का भी center point mark करेंगे cut लगा के अब lining को और गले को एक दूसरे के उपर इस तरीके से रखना है कि दोनों के center point एक दूसरे के बिलकुल उपर आएं अब हमें इसकी center में बिलकुल यहां पर कच्ची सिलाई लगानी है center में कच्ची सिलाई हम इसले लगा रहे हैं ताकि हमारा गला बनाते हुए हिले नहीं अब हम गले की लंबाई मेजर करेंगे आपको जितनी भी लंबाई गले की तयार चाहिए आप उतनी रख सकते हैं मुझे 7.5 इंच लंबाई तयार चाहिए तो इसलिए मैं 8 इंच ले रही हूँ क्योंकि आधा इंच उपर से दबने में भी आ जाता है और इस तरीके से निशान लगा देते हैं अब इस कड़ाई के design के साथ साथ हमें सिलाई लगाते जाना है बिल्कुल बराबर दूरी में साथ साथ हमें सिलाई लगानी है इस तरीके का गला बनाने का यह सबसे आसान तरीका है आपका जो भी design होगा आप उसके साथ साथ ही सिलाई लगाएंगे इस तरीके से हम इसको पूरा सिल देंगे यह हमने सिलाई लगा दी है गले के उपर यह देखिए मैंने इस तरीके से सिलाई लगाई है में डिजाइन से थोड़ा सा दूर ही मैंने सिलाई लगाई है इसके उपर आप चाहें तो बिल्कुल साथ साथ भी लगा सकते हैं अब सेंटर वाला जो कपड़ा है इसका एक्स्ट्रा वो हम कट कर देंगे जैसे कि हम गला बनाने के लिए करते हैं उसी तरीके से अब अब हम इसको पलटना है यह देखिए अब हम इसको पलट देंगे इस तरीके से यह देखिए हमने पलट दिया है गला और सिधा कर दिया है अब हम इसके उपर टॉप सिलाई लगा देंगे इसको अच्छे से प्रेस करने के बाद हम यहां पर टॉप सिलाई लगाएंगे बहुती केरफुली और बिल्कुल सफाई से यहां पर टॉप सिलाई हमें लगानी है हमने टॉप सिलाई लगा दी है और फाइनली हमारा गलाई रेडी हो चुका है तो गाइस अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक करें कोई क्वेस्चन हो तो कॉमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बटन के साथ एक जो घंटी वाला बटन है उसे दबाना ना भूलिएगा ताकि आपको मेरे वीडियो के रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें तक यू सो मुच